C.I.E.T. and C.E.R.T. द्वरप्रस्चुत है कक्षा 3 की पाठे पुस्तक हमारे आसपास का दूसरा पाठ पौधों की परी रविवार को हम सब बच्चे पास के बगीचे में गए वहां सब ने चुपन चुपाई और अन्ताक्षरी खेली बहुत मज़ा आया फिर दीदी ने कहा आओ मैं तुम्हें एक नया खेल सिखाती हूँ हमने पिछले केंप में इसे खेला था मैं बन जाती हूँ पौधों की परी पौधों की परी जिस चीज का नाम लेगी तुम्हें उसे चुणा होगा दीदी ने खेल शुरू किया वो बोली पौधों की परी कहती है किसी पौधे को चूलो ना सुनते ही सब बच्चे पौधों को चूने भागे अम्मू क्यारी में लगे गेंदे के पौधों को पकड़ कर बैठ गई शबनम ने चमेली की बेल को चूलिया माइकल ने मेंदी की जाड़ी को चूलिया दयाराम नीम के पेड को पकड़ कर खड़ा हो गया दीदी बोली अरे वाह सबने एक एक पौधे को चूलिया जरा देखो तो सबके पौधे कितने अलग-अलग हैं शबनम बोली दीदी आप भी तो छोटे छोटे पौधों पर बैठी हो सोचो तो दीदी किन पौधों पर बैठी होगी खेल फिर शुरू हुआ अब पौधों की परी ने कहा एक ऐसे पेड को चुओ जिसका तना या तो बहुत मोटा हो या फिर पतला हो बच्चे फिर भागे मोटे और पतलित अने वाले पेड़ों को चुने क्या तुमने कोई ऐसा पेड देखा है जिसका तना चित्र में दिखाए गए पेड जितना मोटा हो माइकल को खेल बड़ा रोचक लगने लगा था खेल में परी बनकर वो सब बच्चों पर अपना होक्म जो चला सकता था वो बोला अब मैं बनूँगा पौधों की परी पर मैं परी? चलो बन जाता हूं सब हसे और करने लगे परी के आदेश का इंतजार माइकल बोला सब बच्चे जल्दी से मुझे कुछ पत्ते ला कर दो दीदी ने कहा लेकिन ध्यान रहे तोड़ कर नहीं सब दोड़ पड़े और जो पत्ते नीचे पड़े मिले उन्हें उठा लाए दीदी ने कहा क्या सब ही पत्तों का रंग आकार और किनारे एक जैसे हैं दयाराम ने कहा मुझे तो पता ही नहीं था कि पत्ते इतनी तरह के होते हैं देखो कोई गोल है कोई लंबा और कोई तिकोना अम्मू बोली इन सब के रंग भी कितने अलग-अलग हैं कोई हलका हरा तो कोई गाढ़ा हरा कोई तो पीला, लाल, बैंगनी है एक पत्ता है तो हरा पर उसमें सफेद धब्बे हैं शबनम बोली देखो पत्ते के किनारे भी तो कितने अलग-अलग हैं किसी पत्ती का किनारा सीधा है तो किसी का कटा-फटा कुछ के किनारे तो आरी की तरह है अब मैं बनूँगी पौधों की परी अम्मू और शवनम इकठे बोले दीदी ने कहा अगले इतवार को बनना अब घर जाने का समय हो गया है रास्ते में दीदी ने सब बच्चों को एक कविता सुनाई पत्ते हरे हरे और गीले ढीले लाल बैंगनी और कुछ पीले तरहा तरहा के होते पत्ते बड़ी तरहा के होते पत्ते कुछ हाथी के कान जैसे फड़ फड़ाएं शेतान के जैसे कटे फटे कुछ मुडे तुडे से खाएं कुछ को पान के जैसे सुभा सवेरे बड़े अंधेरे उसके आशु रोते पत्ते लगे कोई तितली कोई भौरा रूएदार कोई बिलकुल कोरा बनता कोई सूख की काटा कोई पिचक कर बने कटोरा साएं साएं संसन फड़ फड़ हवा चले तो करते बड़ बड़ दिन भर रहते खिले खिले से उरज के संग सोते पत्ते तरह तरह के होते पत्ते बड़ी तरह के होते पत्ते ये कवीता लिखी थी विजेंदर पाल सिसोधिया ने बच्चो कुछ पत्ते इकठे करो जैसे नीबू, आम, नीम, तुलसी, पुदीना, हरधनिया इन पत्तों को मसलो और उनकी महक सुंगो क्या सभी पत्तों की महक एकसी है? क्या तुम सिर्फ महक से इन पत्तों को पहचान पाओगे? दीदी ने सबको पत्तों और तनों की छाप लेना भी सिखाया देखो कैसे एक कागज और मुमी रंग या पैंसिल लो पत्ते को मेज या जमीन पर रखो ध्यान रहे जिस तरफ पत्ते की नसे उबरे है न उसे उपर की तरफ रखना है फिर कागस को पत्ते पर रखो अब हलके हाथ से कागस पर मुमी रंग या पैंसिल फेरो पत्ते और कागस को हिलाना नहीं अब इसी तरह किसी तने की चाप भिलो इसके लिए एक कागस को पकड़ कर तने पर रखो और उस पर रंग फेरो देखो तुम्हारे कागस पर तने की चपाई बन गए अब एक दूसरे की बनाई चाप को देखो क्या सब पेड़ों की चाप एक जैसी है? कौन से पत्ते की चाप अच्छी बनी? किस पेड़ की चाप लेना मुश्किल था? और क्यों? अपने घर में देखो किन-किन चीजों पर फूल पत्तियों के डिजाइन बने हैं? तुमने बहुत सारे पेड़ पौधे देखी हैं उन में से तुम कितनों के नाम जानते हो? उनके नाम लिखो ऐसे पेड़ पौधों के नाम लिखो जिनको तुमने कभी नहीं देखा लेकिन उनके नाम सुने हैं किसी बुजूर्ग से पता करो क्या कोई ऐसे पेड़ पौधे हैं जो उस समय होते थे जब वे छोटे थे लेकिन अब वे दिखाई नहीं देते क्या कोई ऐसे पेड़ पौधे हैं जो पहले नहीं थे पर अब दिखते हैं पेड़ से दोस्ती तुम्हारे स्कूल या घर के आसपास कोई एक पेड ढूनो और उससे दोस्ती करो एक लंबी दोस्ती ये किस चीज का पेड है? यदि नहीं जानते तु बड़ों से पूछो क्या तुम दोस्त पेड को कुछ खास नाम देना चाहोगे? क्या रखोगे उसका नाम? क्या ये पेड फूल या फल देता है? बताओ कौन से? इस पेड के पत्ते कैसे हैं? क्या इस पेड पर पक्षी या अन्य जानवर रहते हैं? कौन से रहते हैं? अपने इस दोस्त पेड के बारे में और भी बहुत सी बातें पता करो और सभी को बताओ अपने किसी दोस्त पेड का चित्र बनाओ और उसमें रंग भरो अभी आप सुन रही थे कक्षा तीन की पाठे पुस्तक हमारे आसपास का दूसरा पार्ट स्थुती C.I.E.T. N.C.E.R.T. नई दिल्ली भारत